Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों से शेयर करने वाली हूँ बिल्कुल बिहारी स्टाइल में Omelette Curry बनाने का बहुत ही आसान और टेस्टी तरीका, और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्पाइसी है। तो आप इस तरीके से एक बार बिहारी स्टाइल में Omelette Curry ज़रूर बना के देखिए, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। तो चलिए अब इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। Omelette Curry बनाने के लिए हम सबसे पहले एक बाउल में अंडे को तोड़ लेंगे। तो यहाँ पे मैं पाँच अंडे ले रही हूँ, आप अंडे अपने ज़रूरत के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें हम एक छोटा साइज का बारीक कटा हुआ प्याज, दो कटी हुई हरी मिर्च और थोड़ा सा कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया लेंगे। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब हम अंडे को अच्छे से फेंट लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से अंडे को अच्छे से फेंट लिया है। अब हम गैस ऑन करेंगे और एक पैन को गर्म होने देंगे। देखिए पैन अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे और हम ऑयल को पैन के चारों तरफ इस तरह से स्प्रेड कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें आधा अंडे का जो घोल है उसे इसमें ऐड करेंगे और इसे हम इस तरीके से पैन के चारों तरफ फैला देंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम में हल्का सा ड्राई हो जाने तक एक साइड से पकने देंगे। उसके बाद जब हल्का सा इस तरीके से ऑमलेट ड्राई हो जाएगा तो इसे हम फोल्ड करके रोल कर लेंगे और इसे हम दोनों साइड उलट पलट करते हुए अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए हमारा जो ऑमलेट है वो एक साइड से अच्छे से पक चुका है, इसे हम दूसरे साइड भी इसे पका लेंगे। तो देखिए हमारा जो ऑमलेट है वो दोनों साइड से अच्छे से पक चुका है। अब इसे हम निकाल लेंगे और इसी तरीके से दूसरा वाला ऑमलेट भी बना के रेडी कर लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से दोनों ऑमलेट को बना के रेडी कर लिया है। अब हम ऑमलेट को छोटे छोटे पीसेस में इस तरीके से कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने दोनों ऑमलेट को कट कर लिया है। अब हम गैस ऑन करेंगे और एक कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे। देखिए कढ़ाई अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे कोई भी कुकिंग ऑयल का यूज कर सकते हैं और ऑयल को अच्छे से गर्म होने दें। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम तीन सूखी लाल मिर्च, तीन तेज पत्ता और थोड़ा सा साबुत जीरा ऐड करके इसे हम हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हल्के से फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें हम दो मीडियम साइज का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे और हम प्याज को मीडियम फ्लेम में अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। और जब तक प्याज फ्राई हो रहा है तब तक हम इसके लिए एक मसाला बना के रेडी करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने आधा चम्मच साबुत काली मिर्च, एक टुकड़ा दालचीनी, थोड़ा सा जावित्री का टुकड़ा, चार पांच लौंग, तीन छोटी इलायची और एक बड़ा साइज का कटा हुआ टमाटर लेंगे और इसे अब हम ग्राइंड करके इसका फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए मैंने इस तरीके से इसका पेस्ट बना के रेडी कर लिया है। देखिए इधर हमारा जो प्याज है वो भी अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे भी हम मीडियम फ्लेम में एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे, जिससे कि इसका जो कच्चापन है वो अच्छे से चला जाएगा। तो देखिए अदरक लहसुन का पेस्ट को भी फ्राई करते हुए एक से दो मिनट हो चुका है और ये भी अच्छे से फ्राई हो चुका है।
अब इसमें हम हमने जो टमाटर और गरम मसाला का पेस्ट बना के रखा था उसे इसमें ऐड करेंगे। अब हम मिक्सर के जार में थोड़ा सा पानी ऐड करके उसे भी इसमें ऐड कर लेंगे। अब इसमें हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। एक चम्मच चिकन मसाला, चिकन मसाला आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। और नमक ऐड करेंगे, नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और हम मसाला को कवर करके मीडियम फ्लेम में अच्छे से फ्राई करेंगे जब तक कि इससे ऑयल सेपरेट ना होने लगे। देखिए मसाला से ऑयल सेपरेट होने लग गया, यानी कि मसाला अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक गिलास पानी ऐड किया है, आप चाहें तो यहाँ पे पानी की क्वांटिटी अपने हिसाब से भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हम ग्रेवी को कवर करके मीडियम फ्लेम में एक उबाल आने तक अच्छे से पकने देंगे। देखिए ग्रेवी में एक उबाल अच्छे से आ चुका है। अब इसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम हमने जो ऑमलेट को काट के रखा था उसे इसमें डाल देंगे। अब हम इसी टाइम में इसमें थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया ऐड कर देंगे और इसे हम इस तरीके से हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे और इसे हम बिना कवर किए हुए मीडियम फ्लेम में चार से पाँच मिनट तक ग्रेवी के साथ पकने देंगे। तो देखिए Omelette Curry को पकते हुए चार से पाँच मिनट हो चुका है। तो देखिए हमारा बहुत ही टेस्टी Omelette Curry बनकर रेडी है। अब मैं आपको गर्मा गर्म Omelette Curry को सर्व करके दिखाती हूँ। देखिए कितना बढ़िया बिहारी स्टाइल Omelette Curry बन के रेडी हुआ है और आपने देखा कि इसे बनाना कितना आसान है और यकीन मानिए खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और आपको दिखने से भी पता चल रहा होगा कि कितना टेस्टी बना है और यकीन मानिए जितना दिखने में टेस्टी लग रहा है उससे ज़्यादा खाने में भी टेस्टी है। तो अब इसे आप गर्मा गर्म रोटी, चावल, पराठा किसी साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से एक बार बिहारी स्टाइल में Omelette Curry जरूर बना के देखिएगा, उम्मीद है आपको ये बहुत पसंद आएगा। और अगर आप इस तरीके से एक बार Omelette Curry बना के खा लेते हैं तो यकीन मानिए आप अंडे को इसी तरीके से बार बार बना के खाना पसंद करेंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कर दे और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन को प्रेस कर दे जिससे मेरी आने वाली नेक्स्ट रेसिपी की आपको नोटिफिकेशन मिल सके। तब तक के लिए take care and good bye, thank you for watching.